तो वहीं विधान सभा ध्यक्ष डॉक्टर चरंदाश महंत का दर्चल का है सभा में सब के सामने उन्होंने एक बड़ी बात कह दी है महिला सांसत के टिकेट काटने की अभी से तयार हो रही है और मेरी पत्नी का टिकेट कटवाने का प्रयास कर रहे हैं लोग तो मेरी पत्नी राजुस्थान, मध्यप्रदेश और चत्रिस गर से एकलोते महिला सांसत है महिला सांसत का भी लोग टिकेट काटने की प्रयास में है और पहले भी राजुस सभा जाने को ले करके उनका दर्चल का था तो असल स्पीकर चर्णिदास मांच के जो दर्द इस दौरान छल के और उन्होंने ये बड़ी बात कहा लिए उन्होंने का कि किस तरह के से देखिए ये पूरी प्लानिंग केता है तो मेरी पत्नी का चिकेट काटने का प्रयास लोग कर रहे हैं मेरी पत्नी राजुस्थान, मर्थे प्रदेश और 36 कर से एक लोती महिलास सांसद और ऐसे में महिलास सांसद कभी लोग चिकेट करने का प्रयास कर रहे हैं पहले भी राजुसभा जाने को लेकर के उनका दर्द छलका था और एक बार फिर से चरंदास के तरफ से बड़ी बात कही गई है इस बात की जानकारी आपको दे दे कि धरसर उनकी पत्नी को चिकेट मिलना था लेकिन उनकी चिकेट करने की जो खबरे सामया है उसको लेकर के चरंदास महन के तरफ से उनका दर्द छलका और उन्होंने सभा में बड़ी बात कह दी तो उन्होंने अपनी बात रखते वे काया है कि महिला सांसर्थ के चिकर्च अकात्नी की अभी से तयारी हो रही है मेरी पत्री का चिकर्च कचवाने का प्रयास कर रहे हैं लो अबरे राजिस्थान, मर्थ प्रदेश और सच्ची ज्यारत में कुल मिला के 55 लोग सबस किते हैं तीन जी केंसर्थ कितने सरम की बात है एक समलनाग जी कर दारता एक हमारा जी पर फ़र्मानाग बस्तर का और तीसरी एक मात प्रमहिला प्रदेश में से प्रदेश में से एक महिला जीती है परिली की है, बातन भी करती है, उसके पुछा दादा सब लोग सबस्तर का नाम रहें मगर यहाँ उसकी टिकित को कातने पे अभी से नहीं लगाते हैं तो कोर्वा में एक सभाक आयुचिन किया गया था, जहां पर इसी दो रांच अतिसगर विदान सभाद्यक्ष दॉक्टर चरंदास महंत ने मंद से एक बड़ी बात कह दी और उन्होंने कहा कि मेरी पत्नी राजुस्थान मध्य प्रदेश और 36 गड़ के मध्य भारत को मिलाकर के कुल 65 लोग सभा सीचों में एकलोती महिला सांसद अविस महिला सांसद का भी लोग टिकित कातनी के ब्रयास में हैं मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये कारिक्रम महिला सशक्तिकरन पर आयुजित है तो डॉक्टर चरंदाश महिला सांसद के पहले भी सारवजिनिक तोर पर कहते हैं कि उनकी आखरी इच्छा राज्य सभा प्रतिविंधित्व करने की है लेकिन कॉंग्रिस सी 36 गड़ से यूपी के दो कद्दावर निताव को राज्य सभा की टिकेट दे चुके हैं और महिला साशक्तिकरन पर आयोजित कारिकर में डॉक्टर चरंदाश का दर्फ छलकता वा नजर आया और इस भी थी उन्होंने जब लोगों को अपना संदेश देनी के कोशिश की इसी दोरान महिला साशक्तिकरन पर ही बोलते वे उन्होंने कहा पत्नी जोटसना का भी टिकेट कारने का प्रयास किया जा रहा है जबकि वो इस डायरे से इकलौती सांसद है और फिर भी उनका टिकेट कारने का प्रयास लोग कर रहे हैं और ऐसे में देखे फूर में राजुसभा सांता चायवर्मा भी इस दौरान मौजूर रही थी जहां डॉक्टर महांत महिलाओं को संबोधित कर रहे थे उस दौरान की बात है यह जब कुर्वा में एक सभा बुलाई गए थी और इसी सभा में डॉक्टर चरंडास का यह दर् लौती महिला सांसद है लेकिन फिर भी उनका किस तरीके से लोग चिकर्च कार्णी का प्रयास अभी से कर रहे हैं और वहीं उन्होंने यह भी कहा कि मैं यह बात इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि यह महिला शुशक्ति करन का मंच है और महिलाओं को लेकर के बाद से पूरे ह लाली जानकारे के लिए आपको बता दे कि पत्मी जोट्सना का चिकर्ट कार्णी के प्रयास को लेकर के उन्होंने कहा है और एक और उन्होंने निशाना साथने के भी कोशिश लोगों पिकी है कॉंग्रिस प्रबक्ता अमिश्य वास्ता हमाई साथ जुड़ चुके फोल लाइन पर सबसे पहले तो बहुत स्वागत आपका यू स्टेट मध्यप्रदेश 36 गड़ पर आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से देखे चरंडाज जी का दड़ छलका है और एक भरी मंच से उन्होंने ये कह दिया कि एक मैला सांसत का टिकेट जान बूच कर काटने की कोशिश की जारी है क्या वाकई ये शड़ेंत्र के ताहित दिया जा रहा है आपको क्या लगता है प्रतिक्रिया रखेगा बयान सुनिये इसके बाद अपनी प्रतिक्रिया रखेगा बयान सुनिये ये जे अमारे राजिस्पान, मत्षुदेश और सच्ची जारत में कुण मिलाके 55 लोग सबत किते हैं तीन गीते हैं सिर्फ कितने सरम की बाद है एक समलनात भी कर लाता एक हमारा दीपर को अर्मारात बस्तर का और तीसरी एक मात प्रमईला प्रसक्त मेंसे प्रसक्त की 55 में से एक बंजला जीती है पड़ी लिकी है, भासन भी करती है, उसके तुक्ता लादा सब लोग सबतंसर का नाम में हैं ले जेके यह बचारी सब्यद्ध बन रही, श्रीव के लादा प्रसक्त बन रही, बगर इनके बंते ही, इनकी खिलाव में साथी से शुरू हो जाए तो आमित जी, आपने अगर बयान सुन लिया हो, आप मैं आपकी इस पर प्रतिक्रिया जाना चाहूंगी मैं लगता है कि आज जो हमारे कॉंग्रेस में जिसकार से महिलाओं को आगे बढ़ाया गया है, बेटी हो लड़ सक्तियों जो एक कैमपेंच चला है, निश्चितों मुझे ऐसा लगता है, आप देखेंगी तो राजसभा में भी हमारे यहां से हमारी पहने जो गई हैं आप मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में सारी स्टितियां परसीतियां क्या वनती हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि परसनली उस परिवार के मेरा भी बहुत अच्छे सम्मंद है, तो मैं एकी चीज कह सकता हूं कि वो क्योंकि फीडम फैटर परिवार से जुड़ी आज दबाए जा रहा है ना कल कोई दबा पाएगा, लेकिन इस चीज तोर पे मैं आपको बता दू कि इस परकार से एंकरी ने कैंपेञ चलाया था, बेटी हूं लड़ सकती हूं, हर बेटी के साथ का इक एक कार करता, का इक नेता है और आपको बता दू कि जो ठीक है, हमारे साथ राजीव चौकरवर्ती प्रवक्ता बीजीपी से भी जुड़ेवे, गर उनसे भी जान ले दे कि उनकी प्रतिक्रिया क्या है और जिस तरीके के आरोप आप लगा रहे हैं, कि वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, तो उनकी भी प्रतिक्रिया जाना जरूरी ह होता है, बहुत स्वागत है आपका राजीव जी निव स्टेट मध्यप्रदेश चातिसगड़ पर, आप से जानना चाहेंगे, अभी देखे, जिस तरीके से चातिसगड़ विदान सभाध्यक्ष डॉक्टर चरंदास महंत ने अपनी पत्नी को लेकर कि कहा कि जान बूच कर नाइदाई साल का चाहे मामला हो या चरंदास महांद भी अपने पिड़ा वेक्ष कर चुके हैं कि मुझे विदान सा अगर वो उनकी इच्छा थी कि उन्हें विदान सभाध की पटल की जगा उन्हें राज्य सभा बेजा जाए, तो कहीं न कहीं पर देखे, कॉंग्रेस के वर्ग संगर्ष, एक फूट और एक लडाई चल रही है, यह हमेशा कर चले परिपार्थी है, जब जोगी जी भी मुख्यमंद्री के जारा निर्णा अकेले करते थे, वो इसी परिपार्थी को आगे बढाते हैं विपेज पगेर जी भी तो यह तो यह प्यादास महीं जी वरिष्ठ नेता है और पूरे कोईलांचल में उनकी गहरी पैठ है, जन्ता की बीचने लोगप्री है, उनकी पतनी स्वांसाद है, वो कुद विधान सभा का प्रदनीजी तो कर रहे है, तो उनके मन में जो पीड़ा है, उन्होंने उस पीड़ा को वैक्स किया है, और जो नो दिख रही है, एक लगाई दिख रही है, चलिए ठीक राजीव जी और आविजी आप दोनों का बहुत धन्यवाद हमाई साथ जोड़ने के लिए अपने